पिछले एपिसोड में हमने देखा कि लिंतियान अपनी ट्रेनिंग खत्म करके घर जा रहा होता है, पर तभी उसके सामने कोई आ जाता है। अब आगे एपिसोड की शुरुआत में हम दो बंदों को देखते हैं जो लिंतियान से कहते हैं कि हम तुम्हें कब से ढूंढ रहे थे और तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि तुम हमारे मास्टर हाव के साथ उलझने की कोशिश करो। जिस पर लिंतियान कहता है तो तुम उस हाव के चमचे हो और तुम यहाँ मुझे सबक सिखाने के लिए आए हो। जिस पर वो बंदा कहता है कि तुमने बिल्कुल सही सोचा, आज हम तुम्हें यहाँ मार मार के तुम्हारे हाथ पैरों को तोड़ देंगे। लिंतियान कहता है वैसे मैं ट्रेनिंग करके थका हुआ था और ये जोकर मुझे परेशान करने के लिए पता नहीं कहाँ से आ गए। अब वो बंदा कहता है कि ये ट्रेनिंग करके पहले से थका हुआ है, इसलिए हमें इसे मारने में और भी आसानी होगी। लिंतियान उनके अटैक को बड़ी आसानी से डॉज कर रहा होता है, वो दोनों मिलकर भी लिंतियान को छू नहीं पाते हैं। वो बंदा कहता है क्या तुम हमारे अटैक से सिर्फ बचने वाले हो या फिर हम पर अटैक भी करोगे। लिंतियान कहता है अगर तुम मेरे हाथों से पिटना ही चाहते हो तो ठीक है। और इसके बाद वो लोग फिर से एक दूसरे पर अटैक करने लगते हैं। लिंतियान उनके सभी अटैक से बचता हुआ अपने शैडो फायर फिस्ट पंच से एक बंदे पर अटैक करता है और वो बंदा दूर जाकर गिरता है। अब उसके साथ ही और भी गुस्सा आ जाता है और वो लिंतियान पर और ज्यादा स्पीड से अटैक करने लगता है, पर लिंतियान उसके अटैक को बड़ी आसानी से डॉज कर रहा था। इसके बाद लिंतियान एक लकड़ी को उठा लेता है और उसे शॉट की तरह यूज करता है और उस बंदे पर अटैक करता है। वो बंदा उड़ता हुआ सीधा अपने साथी के ऊपर जाकर गिरता है। वो दोनों लिंतियान से माफी मांगने लगते हैं कि हमें छोड़ दो, हमसे गलती हो गई, आगे से हम तुम्हारे रास्ते में कभी नहीं आएंगे। जिस पर लिंतियान कहता है तुम दोनों यहाँ मेरे हाथ पैर तोड़ने आए थे, पर तुम तो मेरे हाथ पैर तोड़ नहीं पाए, इसलिए मैं तुम्हारे हाथ पैरों को तोड़ देता हूँ। और फिर उन दोनों बंदों को पीटने लगता है। इसके बाद लिंतियान यहाँ से चला जाता है। इसके बाद व्यू चेंज होता है और हम अकेडमी का सीन देखते हैं। तभी यहाँ पर मास्टर लाओ भी आ जाते हैं और वो सभी से कहते हैं कि अगले एक साल तक मैं तुम्हारा टीचर हूँ। साथ ही वो उनको बताते हैं कि मैं जो तुम्हें पढ़ाने वाला हूँ वो बस थ्योरिकल नहीं होगा, मैं तुम्हें कुछ मार्शल आर्ट स्किल्स भी सिखाऊंगा और ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट के बारे में भी बताऊंगा। अब यहाँ पर एक स्टूडेंट बोलता है कि मास्टर आप हमें मार्शल आर्ट के बारे में और ज्यादा बताइए। जिस पर मास्टर लाओ कहते हैं तो ठीक है, अब मैं तुम्हें एक ऐसी चीज के बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में शायद तुम में से कोई भी नहीं जानता होगा। और इसके बाद वो एक बॉक्स में से एक फॉर्मेशन पैटर्न को निकालते हैं और फिर बताते हैं कि ये एक फॉर्मेशन पैटर्न है, अगर तुम इस फॉर्मेशन पैटर्न को बनाना सीख जाओ तो तुम इसकी मदद से बहुत सारी पावरफुल टेक्निक बना सकते हो और तुम हेवन और अर्थ की पावर को भी कंट्रोल कर सकते हो। पर इस फॉर्मेशन पैटर्न को बनाना इतना भी आसान नहीं है। तुम लोग जो ये फॉर्मेशन पैटर्न को देख रहे हो ये बस अधूरा है, इसका आधा हिस्सा यहाँ से गायब है। तभी यहाँ पर एक लड़का बोलता है कि मास्टर क्या आप हमें ये फॉर्मेशन पैटर्न बनाना सिखा सकते हैं। इसके बाद सभी लोग मास्टर से जिद करने लगते हैं कि हमें भी ये टेक्निक सिखाएं। मास्टर लाओ कहते हैं अगर तुम ये सीखना ही चाहते हो तो मैं इसके बारे में तुम्हें बताऊंगा, इस फॉर्मेशन पैटर्न को बनाने के लिए सबसे पहले तुम्हारे अंदर एक पावरफुल आध्यात्मिक शक्ति होनी चाहिए और दूसरा, उस फॉर्मेशन पैटर्न के बारे में तुम्हें सारी जानकारी प्राप्त होनी चाहिए। साथ ही तुम्हें बहुत सारे कीमती मटेरियल की जरूरत भी पड़ेगी और एक फॉर्मेशन पैटर्न बनाना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। अब लिंतियान को उस फॉर्मेशन पैटर्न में कुछ देखने लगता है तो लिंतियान उसे गौर से देखने लगता है। तभी अचानक से लिंतियान के पीछे एक फॉर्मेशन बनने लगती है और उस फॉर्मेशन की सारी एनर्जी लिंतियान की बॉडी में जाने लगती है, जिससे लिंतियान को बहुत तकलीफ हो रही थी। अब लिंतियान दर्द के मारे बेहोश हो जाता है और उसे अब सीधा रात में होश आता है। वो देखता है कि यहाँ से सभी लोग चले गए हैं। अब लिंतियान कहता है कि मास्टर लाओ ने जो फॉर्मेशन पैटर्न दिखाया था वो मेरे दिमाग में पूरी तरह से छप गया है और अब मैं उस फॉर्मेशन पैटर्न को बना सकता हूँ, पर मुझे वो फॉर्मेशन पैटर्न बनाने के लिए कुछ खास मटेरियल की जरूरत पड़ेगी। इसके बाद लिंतियान सिया के पास चला जाता है और वो उससे एक हजार सिक्के मांगने लगता है। सिया कहती है कि आखिर तुम इतने पैसों का क्या करोगे? लिंतियान कहता है मैं कुछ खरीदना चाहता हूँ, पर मैं अभी इसके बारे में तुम्हें कुछ नहीं बता सकता। जिस पर सिया कहती है अगर तुम मुझे नहीं बताओगे कि तुम क्या खरीदना चाहते हो तो मैं भी तुम्हें पैसे नहीं देने वाली हूँ। अब लिंतियान उसे रिक्वेस्ट करने लगता है कि प्लीज मुझे पैसे दे दो, मैं बाद में तुम्हें सूद समेत सारे पैसे वापस लौटा दूंगा। साथ ही साथ वो कहता है कि हाओ के साथ मेरा कंपटीशन होने वाला है और इसके लिए मुझे ताकतवर बनना होगा, जिसके लिए मुझे पैसों की जरूरत है। सिया कहती है कि मैंने काफी समय से पैसे बचा कर रखे थे और मैं ये पैसे तुम्हें दे रही हूँ, पर तुम्हें वादा करना होगा कि मेरे सारे पैसे तुम मुझे वापस लौटा दोगे। लिंतियान कहता है ठीक है, मैं तुम्हारे सारे पैसे वापस लौटा दूंगा। और इसके बाद वो सिया से पैसे लेकर यहाँ से चला जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं लिंतियान कहता है मोसेन को मारने के बाद मो फैमिली वाले मुझसे बदला लेना चाहते होंगे और वो लोग मुझे देखते ही मार देंगे, इसलिए लिंतियान अपने आप को कवर कर लेता है। इसके बाद लिंतियान एक दुकान में आ जाता है और उसके सामने एक लड़की आती है। वो लिंतियान से पूछती है कि आपको क्या चाहिए, तो लिंतियान उस लड़की को एक लिस्ट निकाल करके देता है और कहता है कि आपके पास ये चीजें मिल सकती है। वो लेडी लिंतियान से कहती है कि आप थोड़ी देर इंतजार करें, मैं अभी ये सब चीजें आपके लिए लेकर आती हूँ। वो जैसे जारी होती है पर तभी लिंतियान उसे रोक लेता है और उसे कहता है कि क्या यहाँ फॉर्मेशन पैटर्न बेचा जाता है, जिस पर वो लड़की हाँ कहती है। तो लिंतियान कहता है कि रोंगबू फॉर्मेशन पैटर्न यहाँ कितने का बिकता है। वो लेडी कहती है कि इसकी कीमत तीन हजार स्पिरिट कॉइन है। लिंतियान सोचने लगता है अगर मैं रोंगबू फॉर्मेशन पैटर्न को बनाकर यहाँ बेचता हूँ तो मुझे तीन हजार स्पिरिट कॉइन मिलेंगे, जिससे मैं सिया के एक हजार स्पिरिट कॉइन लौटा सकता हूँ। और फिर लिंतियान उस लेडी से कहता है कि मैंने जो भी अभी सामान मंगाया था वो मुझे नहीं चाहिए। और इसके बाद वो उसे एक नई लिस्ट देता है। वो लेडी कहती है कि मैं आपका सामान जल्दी लेकर आती हूँ। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि लिंतियान वो सारा मटेरियल लेकर घर पहुंच जाता है।
लिंतियान की बहन उसे देखकर खुश हो जाती है और कहती है कि ब्रदर आप सही समय पर आए हैं, चलो हम लोग खाना खाते हैं। लिंतियान कहता है कि तुम खाना खा लो, मुझे अभी थोड़ा सा काम है। इसके बाद लिंतियान अपने रूम में आ जाता है और वो उस मटेरियल को बाहर निकालता है। इसके बाद लिंतियान फॉर्मेशन पैटर्न को बनाने की कोशिश करता है, पर वो इसमें फेल हो जाता है। वो बार बार कोशिश करने लगता है, लेकिन वो बार बार फेल हो रहा था। पर लिंतियान हार नहीं मानता और वो एक बार फिर से कोशिश करता है और इस बार वो उसे बनाने में कामयाब होने वाला था कि तभी एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है।